बेना शानल सब्सक्राइब करें और बेल आइकन दबाएं लेटिस्ट अपडेट्स पाने के लिए नमस्टा, कुखिंग विस शालिदी में आपना स्वागत है हम सब के गरों में दाले तो बनती हैं तकरीबर दिन में एक बार तो हम दाल बनाते हैं एक टाइम पर अज हम एसी दाल बनाएंगे जिसको खाएंगे तो हमें और किसी पी सब्सक्राइब की जरूरत नहीं पड़ेगी हम आज भाबा स्टाइल बहुत ही तड़केवली दाल बनाएंगे तो आगी देखते हैं से पनाने के लिए इमें की चीजहों की जरूरत है तड़के वली दाल बलाने के लिए हमेश यह प्यास, टमाटर, लस्टन, अद्रक, हरी मिर्ची, सर्सो का तेल, देसी घी, चने की दाल, उरत की छिलके वली दाल, नमक, देगी मिर्च, हर्दी पाउडर, जीरा, और धन्यापॉड़, अई शुरू करते हैं अपनी दाल बलाना दाल बलाने के लिए हमने यह उरत की छिलके वली दाल ली है, इसको हम आदी कटोरी दाल के लेंगे, और यह आदी कटोरी से थोड़ी जादा है, चने की दाल, यह भी इसमें मिक्स कर लेंगे, अब इसको अच्छे से 6-7 बार पानी से धोल लेंगे, दोनों दालों को मिक्स क अब अपना प्रेशर कोकर लेंगे और प्रेशर कोकर के अंदर दाल को दाल लेंगे इसमें डालेते हैं पानी पानी के डाल दाल देंगे तकरीबन आधा चमश्य नमक के डालाएं बाद में और दाल सकते हैं कम जादा हम अपनी टेश्ट के साफ से डालें इसमें डालेंगे हल्दी पाउडर तकरीबन 1 थर्ट कूल से तोड़ा सा जादा अब कर साफ कर देंगे और इसमें तीन चार विसल्स आने अधे गास पर रभी है फुल फ्लें पे इसको रखना है और तीन चार विसल्स आने तक इसको गैस पर रखेंगे उसके बाद हम चेक करते हैं तटकी अब इस तरह से बरिग बरिग काट लेना है हमने 2 बड़ी साइज की oneyने में इस थरह से काट लेना है तड़के के लिए हमने प्यास को बरीग-बरी काट लिया है और टमाटर को भी हमने बरीग-बरी काट कर तयार कर लिया है अद्रक को भी हमने काटा हुआ है और हरी मिश्ची हम उससे टाइम काटेंगे यह लस्टन है इसको भी हम बरीग-बरी काट कर रखेंगे अब आपाई लगने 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 अब यह दल करकर हम छोड़ा पानी आपानी हो चाल दाल करेंगे 1.5 का पाने का हमने इसमें और डाल दिया है इसमें आप हम डालेंगे सरस्यों का तेल यह आप देख सकते हैं एक कच्छी थोड़ा सा जादा हमने तेल डाल दिया है कि परेशर को को बंद कर देंगे और ग्यास को नीचे से एंट तोपारा थाए होने तक इसको प्रेशर कोक्र को की उस एक पर खनेगे अब चाहें अगर आपको डाउट लगे तो थोड़ा आप चेक कर लीजिए विश में अदर्वाइस इसको हल्की गैस पर बनने दें अब प्रेशर भी इसको निकल चुका है अब प्रेशर कोकर खोल लेते हैं और दाल को चेक कर लेते हैं दाल हमारी बन चुकी है आप देख सकते हैं अब अब लगाएंगे पर दाल को हम हल्की गैस पर जो है अब करणा जेए अब जायां अकर्ड़णास करता है करकी के लिए भीदाड़ाय पर कुद्तिक सब्सक्राइब लेते हैं अब लोगाओ लोगाए 7-6-7 जान, मतर्ड़य तर-7 अबले लगईगा करणा है प्राओ नेस में जदोगाए, अज़ित शुनद दूँया है खिल दूँया है यह क्टा अधर जेए चलती है और इसके साथ हम डाल देंगे अपने अधरक, अधरक को भी हमें बलीक बलीक परी काट लेगा है विल्कुल बलीक अधरक काटना है तकरिबंगें एक छमज अधरक क प्राउन हो चुका है इसको भी हम प्याज दाओ दाते है दो कर्शी हमें बरी कटावा प्याज दादिये इसको भी हम गोर्डन ब्राउन कर लिए गयास को तेज रखेंगे हरके हमारे जो प्याज से ब्राउन होने लगी है इसमें डाल लेते हैं जीरा तकरीवन 1 थवर्ड स्पून सुखा दनिया आधा जमच देगी मिर्च आधा जमच भरकर नमक थोड़ा सा 1 थर्ड स्पून नमक हम दाल में पहरे भी डाल चुके हैं स्वाद अनुसार डालें इसको मिक्स कर लेंगे अच्छे से अब इसमें डालेंगे अपने बारी के कटे वही दो टमाटर यास को हलका कर देते हैं अब मसाले को हलका एक मिनिट के लिए धाब कर दो एक मिनिट हो चुका है मसाला चेक कर देते हैं हमाthough अच्थ कहुंगा ठेविए टेकरे गहर्त प्रयाक ने सब्सक्राइब से मसाला होने बन चुका हैOD क्रमाटर हो अच्छे मिक्स कर देंगे अब होड़ता सारह आई अदर आदर मसाला ठथे कर देंगे और यह आपको देनगे कि दाल के अंदर मसाले को मिक्ट कर दिया है इस तरह से दाल के अंदर मसाले को मिक्ट कर दिया है इसको साइट कर देंगे और अपना मसाले को आपर यहां रखेंगे मसाले पुछ तरहा स्ट्राइट कर लेंगे पर इसमें थोड़ा सा देशी की और डालेंगे तरिबन एक चमज एक छोटा चमज देशी की कोड़ डालेंगे इसमें डालेते हैं खुरी सी 1-3 तर्ट कूल देगी मिल्च और इसको सारे मिक्स कर देते हैं इसको बंद कर देते हैं पर अपनी दाल को जो है सर्फ करने के लिए रड़ी रखाए हमने यह हांटी लिए है इसमें दाल जो है बहुत ही बढ़िया लगती है इसमें अपनी दाल दाल रते हैं इसमें सर्फ करेंगे हम अपनी तड़केवरी बहुत ही बढ़िया दाल बनी है बहुत ही बढ़िया खुश्बू आ रही है इसमें बढ़िया दाल देंगे बाखी का तर्का इस तरह से बढ़िया दालेंगे अमोल बटर इस तरह से और हरी विष्ची को बारीक बारीक उपर से काट देंगे बढ़िया दाल बनी है इसे आप चपाती के साथ खाएं नान के साथ खाएं चावल के साथ खाएं बहुत ही टेस्टी लगेगी आपको आप इससे जरूर मेरी रेस्टेपी से बनाएं और अगर आपको पसंद आए तो आप लाइक करिए शेयर करिए कॉमेंट करिए और मेरा सा नहीं सब्सक्राइब करना ना पूले दने वाद